कर दो आज हम बात करेंगे ट्राइंग की बारे गुए और पूरी बात हिंदि में बताऊंगा ये लिश्ट है मेरे पास एवन एक्यूटमेंट ड्राइंग्स की और सबसे पहले हम लोग बात करेंगे ड्राफ्टर आप दिखाते हैं आपको ड्राफ्टर यह द्राफ्टर मेनी डाफ्टरी से कहते हैं और इसमें इसके अलग लग आट है स्केल है साइज है इसका यह द्राफ्टर होता है और अब देख सकते हैं यह 90-80 पर स्केल लगा हुआ है इसकेट की एक साइड की एक साइड की मैं लेंट तो ते 25 cm उदू से किया 15 cm इसको राइंब और राइंटेबल जहां की चाहिए उसका स्केल आप देख लीजी स्केल पे एक एजोग आप इसकेल है और 15 cm का यह 25 का यह और इसको इसे लोग कर लेते हैं इसको भी जोटाइब में कर सकते हैं किसी भी एंगल पर इसको यूज कर सकते हैं यह बिए बहुत ही चीप है और खुश्ट भी इसकी जादा नहीं लोटी फॉट्टी गया फोक्स वता हो किसी दी इसको जैसे चाहे वैसे उ क्यんだ है अब मैं बात करूंगा रहा रहा है यह एक इंस्टूमेंट डोक्स भर जाना तरिस का यूज जो कंपस दीन आयज Laid कि यह इसकी वैसे कोस्ट काफी पढ़ते है टूशुक्ति के पुक्स मेरा कूशुक्ति का आया था लेकिन इसकी एकुरेसी बहुत हाई होती है काफी अच्छा है यह और अध्मादिखाता हूं सैट स्क्वेर पर चैस्ट को यह है अच्छी मेरे पास अभी जो है बहुत ही जो भी चोटे हो आए इसमें तीन एंगल है एक नाइटी का एक थाटी का और एक सिक्ष्टी का इस तीन एंगल से अभी आप देख सकते हैं इसको बैसे कोई आउल इसे अभी में थाटी का आपको दिखा रहा हू ये थर्टी का लगा सकते हैं बेसिकली बस इसका यह उसे ज़्दा आ वैसे भिया ज़्यादा यूज निकाथि जैसे 90 का यहां पर लगा देते हैं यह सब मेनी ड्राफ्टर से भी हो जाता है इसकी ज्यादा जरूरत भी नहीं पड़ती है प्रिभी आप लाना चाहें तो ला सकते हैं टाइंग में यह भी काम आता है इसी कोई बात नहीं है आप करते हैं प्रेंसिल्स की तैंसिल कैसी यूज करने चाहिए एच भी एच टूु एचो थ्री एच यह चाहिए और मेरे पास कोहिनों यह ब्लांट है कोहिनों कि लाएंगे कोहिनुका लेड का प्याचा आता है एक नट सारी और यह काफि काफिव ड्राइंग सम्दा बना सक करके काफी अच्छी पैंसिल होती है और इसमें यह इसका ग्रेट से यह लाइट और की इस पर डिपेंड करता है यह अच्छी अगर आप डाइंग के लिए यूज़ कर रहे हैं तो दिस इन देश्ट पैंसिल आइधिंग कि अगर अगर देखिए अधियर डाइंग इंस्ट्रूमेंट की बात करते हैं वह है तो सेंट पेपर पैट सेंट पेपर बहुत काम की चीज़ है अच्छी अच्छी आप शापनर जूज नहीं करते शापनर एक्षट ड्राइंग में यूज करना ही इस पैंसिल का जो लैड है सेंट पेपर पैल से ही इसको शेप देते हैं जैसे कि आप देख रहे हैं इसको को हमको लोंगी टूडनल भी मूव करना हो रोटेट भी करना दोनों मोशन एक ही साथ देंगे तो इसका काफी अच्छी शेप जो है लैड की वो हमारे साथ हमको मिल जाएगी और वीकन यूज ज़िए प्शेट करलों टैप मिकाफी कंकिसी चुर्शंट अबाद जो प्रेंट कर दीघए अङड में इस इनठट किक्ष्ट अलों टेर जोड़ सेंगे तर दा लोगो कर देंगे पाल आक्ट अष्पाल मिन्सी हां सकते हैं लेकिश उन इसकाम कि इससे कोई मतलब पर हमको डायमेंशन नहीं रहता है तो है नाइन तो बिल्कुल कारूब ने लगती है लेकिन इसका कोई अपने को यह नहीं रहता कि यह कितनी लेंद की लगी है यह इसका यह बस फ्रेंच का वैसे होता भी इसलिया जो का उसलाइन है वो जो बिना मेजर के बिना डीनेंशन की लाई इसको ड्रा कर सकते हैं यह फरेंज का इजूच का क्क्म है ओब रभ बीस क्आ चीज लिए इसका पहता है रहता है время शैके रुपीज का पड़ा था काफी काफी काम का चीज़ देखो अब आपको इसका यूज बता रहा है देखिए कर देखिए उसको काम इरेजिंग का है अदलब किसी पर्टिकुलर एरिया को हमने इरेज करना है पर्टिकुलर जो माइक्रोपाइंट्स होते हैं उनको इरेज करना हो तो इसका काम है और राइंग शीप बहुत जगा हमें यूज होगा इंजिनरिंग में तो बहुत ही और देखिए आप इसको यह रेज कर देगा इसलिए बहुत काम की चीज़ है आप जरूर खरीदें इसको भी और यह सब और अब बात करते हैं सरक्ल मास्टर की चोटे साइड़ में जो स्प्रस्री काफी अच्छी यह फ्लैक्सिबल होता है जल्दी से ब्रेक भी नहीं होता है इसकी खाश बाती है लेकिन कोस्ट भी महेंगी हाई थिंग 70-80 रूपीज है यह भी और यह देखिए आप 3D में भी लगा सकते हैं 3D में कहें तो अब सर्कल अगर आपको 30 डिगरी के एंगल पर लगाना है तो यह बहुत इसे ड्राइंग में टाइंग बचेगा ड्राइंग शिट पर आफ फास्ट वर्क करेंगे एक्यूरेट वर्क करेंगे और बहुत वैनिफिशल है यह आप यह भी जरूर खरी दिया दोनों की खोश्ट 70-70 रूपीज बढ़ते हैं कहीं भी ना मिले तो न्यू डैली में आप को मिल जाएगा अपना से कीच सकते हैं काफी अच्छा है ओके थैंक्स फॉर वाचिन मैं वीडियो थैंक्यू